दोस्तों क्या आपको पता है कि 100 वाट का सोलर पैनल कितना एंपियर आउटपूट सप्लाई करता है नहीं पता है ना चलिए छोड़िए क्या आपको पता है कि कितने वाट का सोलर पैनल कितने एंपियर आउटपूट सप्लाई करता है मतलब कि जो भी हम सोलर पैनल खड़ी द Ampere वो और अप्पुट सप्लाई करेगा अगर आप 12 वोल्ट की बैटरी को चार्ज करने के कोई सोलर पैनल ढोंड रहे हो या फिर 12 वोल्ट की 24 वोल्ट की बैटरी को चार्ज करने के लिए स्कूर्ण रहे हो तो इस वीडियो में बिना स्किप किए ही लाश्ट तक ज़रूर देखेगा और है बहुत इंट्रस्टिंग यह वीडियो होने वाला है तो प्लीज अभी तक इस वीडियो को लाइक करें और हमारे यूटुब चानल पर नहीं होंगो तो चैनल को भी जरू सब्सक्राइब करें देखिए लाइक करन पताने वाले हैं जिससे आपको पता चाले जाएगा कि कौन से सोलर पैनल कितने एंपियर आउटपूट सप्लाई करेंगी सब्सक्राइब के तो पताते हैं कि अगर हम 100 वाट का कोई सोलर पैनल खड़िते हैं तो उसका आउटपूट सप्लाई क्या होगा देखिए गाईस या फिर 20 वोल्ट होगी या फिर 22 वोल्ट होगी इन तीनों वोल्टेज में से कोई ना कोई जरूर होगा 18, 20 या फिर 22 वोल्ट तो सब कुछ डिपेंड करता है वोल्टेज पर ही अगर 18 वोल्ट मिल रहा है तो हमें एंपियर जादा मिलेगा 20 वोल्ट मिल रहा है तो एंपि प्रफट सप्लाई 18 वोल्ट है तो आपको 5.55 एंपियर और पुट सप्लाई मिलेगी जी हां दोस्तों यह मैं आपको थेयरोटिकली कह रहा हूं अगर आपका सोलर पैनल पे 18 वोल्ट लिखा हुआ है कि उसकी सप्लाई अथर बोल्ट होगी तो उसको एंपियर जो है 5.55 एंप सप्लाई करेगा 22 वोल्ट तो आपका सोलर पैनल का जो एंपियर है वह और कम हो जाएगी लगभग सारे 4 एंपियर के आसपस में रह जाएगी तो जो भी हम 12 वोल्ट के लिए सोलर पैनल खड़िते हैं उसकी आउपुट सप्लाई जो है पहले वोल्टेज हमें देखनी होग यह 18 वोल्ट होगी यह फिर 20 वोल्ट होई ये इंतीन में से कोई नैंको यह जरूर होगा सपूज अगर आप 200 व Judaism रहे हो दोस्टेयौ दिवाय करके देखना यह तो 88 करने के बादत एंसर अड़ी फोइंच एंपियर सप्लाई करेगा में अगर ढाले तो हमें 20 फbreates कर आखक लगता है अगर हमारे सोलर पैनल बाइस बोल्ट सप्लाई कर रही है तो सारे 11 एंपियर के असपास में हमें आपके सामने रखा इन तीनों में से कोई ना कोई एक जरूर मैच कर जाएगा अगर आप कोई भी सोलर पैनल 200 वाट का खड़िते हो तो देखिए अगर आपको लग है कि हमें 12 v mov की बैटरी को चार्ज करना है तो हमस्तों हमारा सोलर पैनल ऑफैसे माइस बोल्ट या तो यहां पर क्या होता है 24 बैटर को चार्ज करने के लिए कोई सोलर पैनल लेते हैं तो यहां पर उसकी सप्लाई 38 बोल्ट से लेकर के यहां पर 45 बोल्ट दक मिल जाता है अगर हम 500 बोल्ट को पहले हमें 38 से डिवाइड करते हैं तो 13.15 बैटर को चार्ज करेगी अगर हम 500 बोल्ट का सोलर पैनल खड़िते हैं तो या फिर अगर हम 40 बोल्ट पी अगर हम लेकर चलते हैं मतलब कि 500 बोल्ट का सोलर पैनल खड़िते हैं 24 बोल्ट बैटर के लिए है तो आप इस तरह से भी क्लिशन कर सकते हो और किसी बी स्ट आपको पता चल जाएगा कि उसकी आपपुट सप्लाई कितनी है लेकिन अगर आपको प्रैक्टिकली जानना है कि आपकी आपकी स्टॉलर पैनल की आपको सप्लाई कितनी है तो यह सब कुछ डिपेंड करता है अब सब पर आपको सब्सक्राइब खिर पार मिया सब्सक्राइब करें अभी तक क्या ही लाइक कर सौ Cath कर चैनल को अभी जरू सब्सक्राइब करें झाल झाल